कोई भी केमरा जो हाथ नहीं पकड़ेगा जो क्रीमिनल है उसका नहीं चाहिए कौं से हिंदू है कौन जो हिंदू राश्टर की बात करता है वो हिंदू को जाकी खाना खिला रहे हैं स्वागत है आपका जनित आवाज में मैं हूँ आपके साथ पूजा और आज यहां संसदमार पे जो धरना परदर्शन कर रही हैं माईला हैं और यह प्रोफेसर्स भी हैं कुछ एंजियो से रिलेटिड भी हैं तो मैं सबसे पहले तो यह बताईए कि 16 दिसंबर यह दिन भूलाया नहीं जा सकता है आज आप लोग एकत्रित हुएं क्या कुछ मतलब मुद्दा लेकर क्या आप लोग एकत्रित हुएं नाम क्या है हैं कोई अभी दिल्ली के अंदर ही दो दिन पहले अटेक की घटना हुई है तो महिलाओं की सुरक्षा कहा है जो केजरिवाल जी है 2012 में यहीं जंतर मंतर पर हम लोगों के साथ बैठकर महिलाओं के खिलाफ जो बढ़ते अपराद हैं निर्भिया के लिए उन्होंने आवाज उठाई बहुत अच्छा लगा हमें कि हमारे इतने नेता हमारे साथ हैं लेकिन आज वही के इजरिवाल जी जब मुख्य मंतरी है तो दिल्ली के अंदर 40% जो केसिज है जो अपराद रेट जो है वो 40% बढ़ चुका है और दिल्ली के स्कूलों की बात करते हैं मुख्य मंतर जी कहते हैं शिक्षा क्रांती आ गई है तो खाली शिक्षा क्रांती वो जो रिपोर्ट कार्ड है बच्चों की उसमें नहीं आनी चाहिए न संसकारों में भी कल्चर में भी नैतिक्ता में भी आनी चाहिए शिक्षा एक man making character building का काम करती है शिक्षा चरित्र निर्मान का काम करती है लेकिन आज वो चरित्र कहां है स्कूल की एक बच्ची, 13 साल की एक बच्ची के उपर acid attack किया जाता है और केजरिवाल जी कहते हैं कि हमने camera लगा दिये है तो हम कहते हैं कि मुक्य मंत्री जी कोई भी camera जो हाथ नहीं पकड़ेगा जो criminal है उसका Crime जिस कारण से हो रहे है आज आप शराब एक के बाद एक साथ एक जो बॉटल है वो फ्री दे रहे हो Crime इससे भी बढ़ रहे हैं इतने जादा अश्लील था अश्लील फिल्में लग रही है Crime इससे भी फैल रहे हैं दूसरा आज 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 आप देखे कि जो मानसिक्ता बड़ी हुई है आज महिला विरोधी मानसिक्ता महिलाओं को दूसरे दर्जे का नागरिक समझा जाता है और कहा जाता है कि राम राज्य स्थापित करेंगे हम भाई क्यों राम राज्य किसले स्थापित करेंगे हम लोगतंतर में रह रहे हैं लोगतंतर को जो लोगतंतर का जो सही माइने है समानता सोतंतर था वो आप लागू कीजिए महिलाओं को समानता दीजिए कि महिलाओं को सुतंतर दो दो धिजिए मेलाओं को सुरक्षा दो कहते हैं ना सम्मान किया जाता है क्या हुआ सिता के साथ को समय था वह सम्मान था एक अहिल्या उसके पती's ने बना तो खो पैर लगाए वह जो लाहता है वह पार कि यixel 10डश को भाव चला झीजह में दूसरा समय था सबहरा चलाती में अब्दूसाइब को आज तो कि आज वह रहे हैं उनके जो अपरादी है उनको फास्ट ट्रेक कोर्ट में सजा दीजिए उनको उधारन मुलक सजा दीजिए ताकि दूसरे अपराद करने देवाले लोगों को दर पैदा हो पुरुष परधान देश को इसलिए महीलाओं को दोयम दरजे का समझता तो पुरुष परधान क्यों किसी पुरुष को पैदा होने से मारा नहीं ये भी हमारा इतिहास है, बहुत अच्छा समय था, सब को खाना मिलता था, सब आराम से रहते थे, पुरुष प्रधान समाज में क्यों ओरतों को मारा जाता है, ये गलत है, इसको बदलना पड़ेगा इस समाज को, इस तरीके की सती प्रथा भी लाई गई थी, सती प्रथा को बदला गया, ऐसे दीरे-दीरे करके भुरून हत्या पर भी रोक लगाई जा रही है, अभी कानून तो बदले है, पुरुष प्रधान समाज के कई कानून बदले जा रहे हैं, क्यों बदले जा रहे हैं, इसी पर आपको अंदाजा लगाना चाहिए, कहीं ने कहीं तो करके देखो, ना तुम्हें जेल में डाल दिया जाए तो, औरते ही बता देंगी तुम्हें, लेकिन इस्त्रिया तो मानती है कि पती देवता समान है, करवा चौत पर उनको देवता के समान पूझती है, वो जो औरते जो मानती है, देखिए, अगर कोई औरत नहीं मानेगी, वो घर में रह पाएगी, आज कोई औरत ना माने, यह बंधन है, यह संस्कार दिये जाते हैं, औरतों को प्यादा होते ही, कि बेटा, तुझे अपने पती को परमेश्वर मानना है, उसकी पुझा करनी है, उसके पैर चुने है, यह संस्कार हमारी नसों में भर दिये गए है औरतों की, यह संस्कृती है, संस्कृती अलग है, संस्कृती बदलती रहती है, संस्कृती कभी स्टैटिक नहीं होती, मैं इस तरीके का बोल रहे हैं, भावनाय आहत हो जाती हैं, आपको पता है, भावनाय आहत बहुत जल्दी हो जाती हैं लोगों की, देखें, भावनाय आहत करने का हमारा कोई उधेशन ही है हम किसी की भावना आहत नहीं करनाändern तो आहत उस समयं पर पर हुई थी जब बुरुनोंने कहा था प्रित्वी घूमती है सूरज नहीं घूमता है तो लोगों की कितनी भावना आहत हो गई थी उन उनको जि reject ला दिया तो इससे क्या हो गया आज सच्छाय तो आई ना सामने सच्चाय तो यहीं है कि जू पृत्वी है वही गूमती है सूरज का चक्र लागाती है तो बात यहीं है कि आदमी पती है वो वो भी उतना ही सम्मान नहीं है जितनी पतनी है दोनों का सम्मान बराबर होना चाहिए पुरुष परमेश्वर नहीं हो सकता वो औरत का भाग्य विधाता नहीं हो सकता आज कितनी औरते हैं जो अपना घर अपने बल्बूते पर चला रही है तो अगर आदम भागे विधाता होता तो क्यों इतने आदमी हैं जो नशा करके बैठे रहते हैं कुछ काम नहीं करते हैं और तो बच्चों को पालती हैं बच्चे भूखे हैं वो मां को ही बोलते हैं कभी भी पिता को नहीं बोलते बच्चों को पढ़ाना है वो भी जिम्मेंदारी मां की है एक पिता मर जाता है मान लोग को हो जाते हैं घटनाएं दुर घटनाएं माँ अपने सारे बच्चों को समाल लेती है लेकिन पिता के लिए कितना मुश्किल होता है तो आदमी और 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 दोनों बराबर हैं मैं आपको सेकुलर बता दिया जाएगा आप इस तरीके से बता रही हैं मैं तो हूँ मैं तो सेकुलर ही हूँ बिलकुल मैं सेकुलर होना सबको सेकुलर होना चाहिए सेकुलर का मतलब धर्म निर्पेक्ष हमें किसी धर्म से विशेश प्यार नहीं है हमारे लिए सब धर्म बर समविधान है उसका आधार तो सेकुलरिजम है ना सबसे उपर लिखा हुआ है सब यह रटाया जा रहा है आप शांती है रटाना काफी लोग यहां पर परदर्शन कर रहे थे मैंने खुद उनकी यहां पर जो है कवर किया है देखिए हमारे देश के जो पहले प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री जी जब और घटना बतारी हूं मैं मतलब एक वेक्ति के रूप में सिर्फ अपने प्रधान मंत्री यूच के बारे cowsा नहीं कर करें हमारे प्रधान मंत्री जी धे देश के जवार लाल नहरू जी उस समय पर राश्टरपती थे ये राजेंदर परसाद जी तो उस समय पर गुजरात के अंदर एक मंदिर सोमनात मंदिर का उधगाटन किया जा रहा था तो हमारे प्रेजिडेंट जी को बुलाया गया था कि आप आईए और इसका उधगाटन कीजिए हमारे प्रधान मंत्री जवारलाल लहरू जी ने उनको पत्र लिखा कि आप मत जाएगा क्योंकि आप एक समवेधान पद पर बैठे हुए हैं किसी भी राष्ट्रपती को या प्रधान मंत्री को किसी मंदिर या मजडिर या गुर्दवारे का उधगाटन करने का कोई अधिकार नहीं है क्योंकि हम एक secular country में रहते हैं हमारे लिए सब धर्म बराबर है हमारे लिए हिंदू धर्म भी वैसा ही है मुसलिम भी वैसा ही है क्योंकि हम हर धर्म की जंता की वोट से प्रधानमंत्री बनते हैं, उन्होंने उनको मना किया। इसलिए आज नहरू जी को देश निकाला बता दिया जाता है, जवाला नहरू यूनिवस्टीज पर सेकुलर का ठपा लगा दिया गया है। किसी को बताने से कुछ नी होता, इतिहास गवा है हर चीज का, इतिहास जो है वो सबसे बड़ा प्रूफ है हमारे पास, तो नहरू जी जैसे लोग हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे हैं, नेता जी सुभाज चंदर बोस, आज अगर हम कुछ चंद सेकुलर लोगों की गिंत किया, नेता जी सुभाज चंदर बोस ने जो सेना बनाई थी, आइने, उस आइने में आप बताने सकते थे कौन मुस्री में, कौन हिंदू है, वो एक साथ बैठ, कौन शुद्र है, कौन ब्रहमन है, सबको एक साथ बैठ का खाना दिया जाता था, सबकी एक किचन में सबका बनता था, तो सेकुलर तो हमारे देश की फाउंडेशन है, इसको कोई नहीं बिगाड सकता, आज जो और सेकुलरिजम और लोकतंत्र, समाजवाद, ये तीन हमारे समाज, हमारे लोकतंत्र के आधार है, तो आज सबसे बड़ा जो कुठारागात हो रहा है, वो दो चीजों पर, समानता, सवतंत्रता और भाईचारा जो लोकतंत्र का है, जो सबसे मजबूती जो आधार है, आज लोकतंत्र को खतम किया जा रहा है, क्योंकि लोगों को आपस में लड़ाया जा रहा है, जो भाईचारा है, उसको खतम किया जा रहा है, धर्म के नाम पर, ये धर्म के और आजोरीती है न ये नहीं चलेगी इस देश के अंदर जंता एक तक जंता के एक तक कायम होगी जैसे किसान अंधुलन लडा गया एक होकर हिंदू मुस्लिम कौई कौन था igra कृशन के किसानों कॉ différé साट कर विल village जाएगा शाहिन हिंदूम का किसान अंदुलन इस देश की महिलाओं का अंदोलन था, वो मुसल्मानों का अंदोलन नहीं था, उसमें हम भी थे, हिंदू भी थे, मुसलिम भी थे, सिक्ष भी थे, इसाई भी थे, सारी महिलाएं वहाँ पर थी, ऐसे ही हमें आज एक जुट होकर, जाती, धर्म को सेकिंडरी रखकर, धर्म का अपना मामला है, सबको अपने धर्म को प्रैक्टिस करने का पूरा-पूरा अधिकार है, हमें हर धर्म को सम्मान करना चाहिए, लेकिन हम सब के हित जुड़े हुए है, आज महंगाई हिंदू के लिए भी है, मुसलिम के लिए भी है, सब के लिए महंगाई है, बेरोजग जो है वो अपने चर्म पर आ चुकी है लेकिन आज हिंदू परिवार भूके मर रहे हैं कौन हिंदू आदी उनको खानक खिला रहा है जाके बताइए तो राशन विवस्ता का कितना हाल कर दिया कि गरीब आदमी आज किस तरीके से राशन लेकर पेट पाल लेता था लेकिन जा रहा है संसद के अंदर जो बलातकारी हैं क्रिमिनल्स हैं वो बैठे हुए हैं आज और वो बात करते हैं हिंदू राश्ट के बनाने की अरे पहले अपने लोगों को खाना तो खिला दो कोई भी राश्ट धर्म के नाम पर प्रगति नहीं कर सकता हम सबको इसलिए आज ज वहां से शिक्षा दूर हो रही है इन सबके जो समस्याइं हैं हम सबको इखटा होकर आंदोलन करना होगा आवाज उठाने होगी यही एक रास्ता है तो यह देखिए किस तरीके की विडमना है कि लोगों को आज सडकों पर उतरना पड़ रहा है न्याई के लिए कि एक किसी के लिए यहां पर यह महिलाएं एकत्रित हुई जो हमेशा से प्रोफेसर और शिक्षा भी देती आई हैं हमेशा से एंजी ओ से जुड़ी रही हैं समाजिक कारे करता हैं समाज के लिए हमेशा से हवाज उठाते आए हैं तो आज महिलाओं के इस मुद्दे को लेकर के आज ने यहां पर बुलंद और प्रचंड प्रदर्शन किया लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज 16 दिसंबर को जिस तरीके की घटना को अंजाम दिया गया था उसके लिए आज महिलाओं को कहां पर अपने आपको महिलाएं देखती हैं क्या बदलाव हुए हैं आखिर ये द सबसे बड़ी बात है यह तो इसी के साथ देखते रही है जनित आवाज मेरे सायों की धर्मेंट के साथ में पूजा संसद मार्क दिल्ली